मध्यप्रदेश का नीमच शहर जावादिला का बैंक का सबसे बिजी टाइम बैंक बंद होने से ठीक पहरे जब लोग बाग जमा निकासी के लिए धक्कम धक्का करते हैं कैश काउंटर पर एक बच्चा आता है दस साल के बच्चे पर कोई ध्यान नहीं देता वो इतना छोटा है कि काउंटर के ठीक नीचे चुप जाता है ठीक उस समय आता है जब कैशर किसी काम से मिनट भर के लिए अपनी कुरसी से उठता है बच्चे के लिए इतना टाइम काफी था चुप चा को नोटो के बंडल साथ लाई जोले में डालता है और बैंक के गेट की तरफ भागता है उसके भागनी की बच्चा से गार्ड अलाम बजा देता है बच्चे के बीचे गार्ड भागता है लेकिन कोई फायदा नहीं होता कैश काउंटर से 10 लाक रुपे 30 सेकेंड में गायव हो जाते है पुलीस आती है, CCTV खंगालती है पता चलता है कि बच्चा किसी और आदमी के इशारे पर काम कर रहा था अब जानते हैं कि क्या है ये पूरा मामला पुलीस को हिरानी इस बात से हुई कि रुपे चोरी की भनक ना तो बैंक के स्टाफ को लगी और नहीं वहां मौजूद अन्य लोगों को बैंक में लगे CCTV कैमरे से चोरी का खुलासा हुआ विडियो फुटेज में आरोपी लड़का सुभा 11 बजे सहकारी बैंक में आता दिखता है वो कैशेर रूम में गुस्ते हुए देखा जा सकता है इस दोरान काउंटर के सामने खड़े ग्रहकों को उसकी खबर नहीं लगती लड़का शातिराना अंदास में तेजी से नोटों की गड़ी को एक थेले में गिराता है और फॉरन बहार निकल जाता है ये सब करने में उसे महस 30 सेकंड से भी कम समय लगता है बैंक से चोरी कर भरा आने के बाद बच्चा दोड लगाने लगता है तो बैंक का अलाम वज उठता है इसके बाद बैंक का गार्ड उसका पीछा करता है लेकिन वो रफू चक्कर होने में कामियाब रहता है बैंक भाची पुलीस को पता चला कि आरोपी बच्चे को कोई यूवक निर्देश दे रहा था यूवक पहले से बैंक के अंदर मौचूद था जैसे ही उसने कैशियर को अपनी सीट से उठकर दूसरे कमरे में जाते देखा उससे बैंक के बाहर खड़े बच्चे को इशारा कर दिया और इसके बाद बेहत शातराना अंदाज में नोटों के बंडल थैले में चुरा कर चंपत हो गया यह बच्चा पुलीस क्या कहती है? देखे पुलीस अध्यक्ष मनोज राय ने कहा है कि आरोपी बच्चा छोटा था इसलिए कैश काउंटर के आगे खड़े लोग उसे पैसा चुराते हुए नहीं देख सके पुलीस ने तफ्तीश में कई संदिक्ध लोगों को हिरासत में लिया है को लाइक करिए, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दीजे, ताकि जब भी हम कोई नया विडियो अप्लोड करें, तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे, शुक्रिया झाल